तरह तरह से हर पक्ष को लेकर वीडियो बना रही हूँ जो आपके जीवन में दिक्कत पैदा कर रहे हैं। मैं उनका सॉल्यूशन भी आपको उस वीडियो में बताती हूँ। तो बने रहिए चैनल पर। इसके साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। जो लोग आज पहली बार जुड़े हैं, मैं उनका बहुत स्वागत करती हूँ और आशीर्वाद देती हूँ। इसके साथ ही साथ यदि वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो आप लाइक भी किया कीजिए। मैं रेकी और एंजल हीलिंग भी करती हूँ, उसके लिए भी आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। आप अपनी कुंडली का परामर्श भी ले सकते हैं। कुछ भाई बहन कहते हैं कि आप फ़ोन नंबर नहीं बताते हो, हम कैसे संपर्क करें? तो आप कमेंट सेक्शन में ये रिक्वेस्ट भेजिए कि मुझे अपनी कुंडली का परामर्श लेना है। आपको ईमेल आईडी प्रोवाइड की जाएगी और मैं फ़ोन पर परामर्श नहीं देती हूँ और मैं सिर्फ ईमेल आईडी के थ्रू ही आपको परामर्श दूँगी और ये जो उपाय वगैरह हैं आपको इसी इसी के थ्रू भेजे जाएँगे। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज मैं आपको बता रही हूँ केमद्रुम योग के बारे में। बहुत सी कुंडलियों में केमद्रुम योग होता है, कई बार ये योग भंग भी हो जाता है। तो आइए जानते हैं पहले कि ये योग बनता कैसे है। बेसिकली ये चंद्रमा का योग है। जब जन्म कुंडली के किसी भाव में चंद्रमा बैठा हो तो चंद्रमा से दूसरे और बारहवें घर में जब कोई भी ग्रह ना हो तो ऐसी स्थिति में केमद्रुम नामक योग का निर्माण होता है। यह एक अशुभ योग है जिसे दरिद्रता वाला योग भी माना गया है। प्राय ऐसा जातक बहुत प्रयास के बाद भी पैसा नहीं कमा पाता, उसके ज़िंदगी में धन की कमी हमेशा बनी रहती है। इसके अलावा और भी कई तरह के संकट उसके जीवन में उत्पन्न होते हैं। तो जिस तरह से मूलों की शांति कराई जाती है, कालसर्प दोष की शांति कराई जाती है या अमावस्या जन्म की शांति कराई जाती है, उसी प्रकार से केमद्रुम योग की शांति करवाना बहुत ही अनिवार्य होता है। लेकिन प्राय इसकी चर्चा कोई किसी पंडित के मुंह से नहीं सुनी। जब कोई डिटेल में जाके पूछे तो अलग बात है। सामान्य तौर पर हमने देखा है लोग शनि दोष, मंगल दोष, काल सर्प दोष की तो बहुत चर्चा करते हैं, लेकिन किसी जातक को ये नहीं कहते कि आपकी कुंडली में केमद्रुम योग है और इसकी आप शांति कराइए। यदि कुछ लोग बोलते भी होंगे तो मैं उन पर कटाक्ष नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मैंने जो मेरी जानकारी में जो है मैंने सिर्फ सिर्फ उसी की चर्चा कर रही हूँ। तो इसको कोई भी विद्वानजन अपना अपमान न समझे। मैं सिर्फ एक पीड़ा अभिव्यक्त कर रही हूँ कि इतना बड़ा गंभीर दोष है, क्यों नहीं उसको दूर करने का प्रयास लोग करते हैं जिससे कि लोगों का जीवन खुशहाल बन सके। जन्म कुंडली में यदि केमद्रुम योग है, केमद्रुम दोष है, इसका निवारण भी होता है अगर कोई शुभ ग्रह केंद्र में हो या सभी ग्रह केंद्र में हो। इसके अलावा बृहस्पति या शुक्र की दृष्टि हो चंद्रमा पर तो भी इस योग में काफ़ी हद तक कमी आती है, लेकिन फिर भी अपना प्रभाव तो कहीं ना कहीं देता है किसी न किसी रूप में। तो इसलिए इसको ज़रूर जांचें आप कि आपकी कुंडली में चंद्रमा के साथ दूसरे या बारहवें घर में कोई ग्रह है कि नहीं, और आपकी कुंडली में यदि केमद्रुम दोष बन रहा है तो इसके निवारण का मैं उपाय आपको बता रही हूँ। केमद्रुम दोष के लिए वैसे तो बहुत सारे मंत्र हैं, लेकिन कुछ मैं आपको बता रही हूँ जो आप इजीली कर सकते हैं। आपको चंद्रमा के मंत्रों का जाप करना चाहिए, आपको शिव मंदिर में सोमवार को जाकर पूजा करनी चाहिए, आपको सोमवार का और पूर्णमासी में से किसी का भी व्रत करना चाहिए, भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करना चाहिए। इसके अलावा आपको दान देना चाहिए जो कि सफ़ेद कपड़े में आपको मोती और चावल, सफ़ेद वस्तु, बताशे वगैरह, शंख वगैरह, ये सब चीज़ें रखकर आपको दान देना चाहिए।
आप ये दान मंदिर में या किसी ब्राह्मण को दे सकते हैं। इसके अलावा इसका एक अनुष्ठान भी होता है और बेहतर यही रहेगा कि जो भी आपके नियरेस्ट हैं पंडित जी, आप उनसे संपर्क करें और ये अनुष्ठान जितना जल्दी से जल्दी हो सके आप करा लें, क्योंकि ये जो अनुष्ठान है बहुत ही अनिवार्य है। इसके अलावा चंद्र ग्रहण जिस दिन हो उस दिन भी कुछ खास तरह का अनुष्ठान किया जाता है केमद्रुम दोष को लेकर, तो इसके लिए भी आप पंडित जी से संपर्क करें, क्योंकि पंडित जी विद्व विद्वान होते हैं और उन्हें सारी जानकारी होती है। आप स्वयं वो उपाय कर सकते हैं जो मैंने अभी आपको बताया, जो आपके लिए काफ़ी आसान है, लेकिन बेहतर रहेगा एक बार आप इसकी शांति ज़रूर करवा लें। तो केमद्रुम दोष जो है बहुत चर्चा में भले ना हो या लोग इसके बारे में ज़्यादा चिंतन नहीं करते हों, शनि और अन्य दोषों से ज़्यादा भयभीत रहते हों, पर आपको बता दूं ये दोष बहुत महत्व का होता है और गरीब बना के रख देता है इंसान को, इसलिए इस दोष की शांति करानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आपकी कुंडली में आपको लगता है केमद्रुम दोष है तो आप मुझसे भी परामर्श ले सकते हैं, मैं कुछ खास उपाय आपको बता दूँगी।